हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे channel easy way to study में। बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं कक्षा आठवीं की सामाजिक विज्ञान विषय की Worksheet नंबर दो। बच्चों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पे हमें अपना नाम लिखना होता है और अगले फील्ड में हमें अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएँ, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आती है आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. बच्चों, आज की हमारी Worksheet प्राकृतिक संसाधनों के ऊपर है। चलिए इसे देखते हैं। Worksheet एक में हमने जाना था कि वैसी सभी चीज़ें जिनकी कुछ उपयोगिता अथवा प्रयोजकता होती है वे संसाधन कहलाती हैं। इस उपयोगिता का कोई आर्थिक मूल्य हो या आवश्यक नहीं है। जैसे एक मनोरम भूदृश्य का कोई आर्थिक महत्व नहीं है, लेकिन वहीं धातुओं या जीवाश्म ईंधन का आर्थिक मूल्य होता है और दोनों ही हमारे लिए महत्वपूर्ण संसाधन हैं। अब प्रश्न उठता है, क्या सभी संसाधन जो हमने पिछली Worksheet में वर्गीकृत किए थे एक जैसे स्रोत से प्राप्त होते हैं या अलग-अलग स्रोतों से प्राप्त होते हैं? अब ये एक गतिविधि करते हैं। यहाँ कुछ पदार्थों के नाम दिए गए हैं, जैसे मिट्टी, खिलौने, वाहन, जंगल, पुल, रेल, खनिज, पर्वत, सड़क, इमारतें, कोयला, फर्नीचर, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, सूर्य का प्रकाश, वायु आदि। आप इसमें और भी बहुत कुछ जोड़ सकते हैं। अब क्या आप इन्हें या अन्य पदार्थों को जो आपके परिवेश में उपलब्ध हैं को उनकी उत्पत्ति के आधार पर दो समूहों में वर्गीकृत कर सकते हैं? एक उदाहरण आपके लिए दिया गया है। प्रकृति से प्राप्त होने वाले जैसे मिट्टी और मानवों द्वारा बनाए जाने वाले जैसे खिलौना। चलिए बच्चों, इस टेबल को फिल करते हैं। बच्चों, आप प्रकृति से प्राप्त होने वालों में लिख सकते हैं मिट्टी, जंगल, खनिज, पर्वत, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, सूर्य का प्रकाश और वायु। और मानवों द्वारा बनाए जाने वालों में लिख सकते हैं आप खिलौना, वाहन, पुल, रेल, सड़क, इमारतें और फर्नीचर। चलिए आगे चलते हैं। इसके बाद बच्चों हमें एक और प्रश्न दिया गया है। अब पहले कॉलम में हमारे द्वारा लिखे गए पदार्थों के बारे में क्या पता चलता है? क्या ये हमारे लिए उपयोगी हैं? तो बच्चों हाँ, ये सभी हमारे लिए उपयोगी हैं। इन पदार्थों में क्या एक जैसी बात है? तो बच्चों ये सभी प्रकृति का उपहार है, तो हम पहले ऑप्शन पे टिक लगा देंगे। इससे हम क्या सारांश निकाल सकते हैं? कुछ पदार्थ प्रकृति द्वारा प्राप्त किए जाते हैं जिनका उपयोग बिना किसी संशोधन के किया जाता है, उन्हें प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। आगे चलते हैं बच्चों।
अब क्या सभी प्राकृतिक संसाधन एक जैसे होते हैं? आइए पता करते हैं। प्राकृतिक संसाधनों को निम्न दो वर्ग में वर्गीकृत कीजिए। वैसे पदार्थ जो प्रकृति में असीमित हैं और जो शीघ्रता से नवीनीकृत हो जाते हैं, और दूसरा बच्चों, वैसे पदार्थ जिनका भंडार सीमित है और जो नवीकृत होने में हजारों वर्ष लेते हैं। चलिए बच्चों, हम इन दो भागों में इन्हें वर्गीकृत करते हैं।
बच्चों, इसमें नवीकृत हो जाने वाले पदार्थों में आप लिखेंगे मिट्टी, वन, नदी, पर्वत, सूर्य का प्रकाश और वायु। और जो पदार्थ नवीकृत होने में हजारों साल लेते हैं उसमें आप लिखेंगे खनिज, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि। चलिए आगे चलते हैं।
इसके बाद बच्चों, उपरोक्त का अवलोकन करने पर हम कह सकते हैं कि कुछ प्राकृतिक संसाधन जो प्रकृति में असीमित मात्रा में उपलब्ध हैं और शीघ्रता से नवीकृत हो जाते हैं, नवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं। वहीं कुछ प्राकृतिक संसाधन जिनका भंडार सीमित है और ख़त्म होने वाले हैं और इन्हें पुनः पूरित होने में हजारों वर्षों का समय लगता है, अनवीकरणीय संसाधन कहलाते हैं। वैसे एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि नवीकरणीय संसाधनों का लापरवाही से प्रयोग होने पर वो भी खत्म हो सकते हैं, जैसे जल या मिट्टी असीमित मात्रा में उपलब्ध हैं, लेकिन इनका लापरवाही से उपयोग होने पर ये भी प्रयोग के लायक नहीं रह जाएंगे। इसके बाद आता है बच्चों हमारा प्रश्न उत्तर सेक्शन। इस Worksheet में हमें चार प्रश्न दिए गए हैं। चलिए देखते हैं इन प्रश्नों के उत्तर।
हमारा पहला प्रश्न है, प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं, कुछ उदाहरण लिखिए। तो बच्चों इसका उत्तर आप लिख सकते हैं, जो पदार्थ प्रकृति द्वारा प्राप्त किए जाते हैं और जिनका उपयोग बिना किसी संशोधन के किया जा सके उन्हें प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। उदाहरण सूर्य का प्रकाश, वन आदि। चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। हमारा अगला प्रश्न है, नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधनों के बीच उदाहरण सहित अंतर स्पष्ट कीजिए। बच्चों इस प्रश्न में आप एक तालिका बना सकते हैं जिसमें एक तरफ नवीकरणीय और दूसरी तरफ अनवीकरणीय लिख सकते हैं। नवीकरणीय संसाधन जो प्रकृति में असीमित मात्रा में उपलब्ध हैं और शीघ्रता से नवीकृत हो जाते हैं। उदाहरण सूर्य का प्रकाश। अनवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन जिनका भंडार सीमित है और ख़त्म होने वाला है और उन्हें पुनः पूरित होने में हजारों वर्ष का समय लगता है। उदाहरण पेट्रोलियम। चलिए बच्चों अगले प्रश्न पर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न प्राकृतिक संसाधनों को नवीकरणीय एवं अनवीकरणीय संसाधनों में वर्गीकृत कीजिए। बच्चों इसमें भी आप एक तालिका बना सकते हैं। नवीकरणीय में आएगा वन, जल, सूर्य का प्रकाश और वायु। अनवीकरणीय में आएगा कोयला, लोहा और पेट्रोल। चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। हमारा अगला प्रश्न है, मीठे पानी के स्रोतों के खत्म होने के बाद पृथ्वी पर जीवन विषय पर एक काल्पनिक कहानी लिखिए। बच्चों आपको यहाँ पे कल्पना करके कहानी लिखनी है। हमने भी यहाँ पे एक छोटी सी कहानी लिखी है।
आप उसे देख सकते हैं और उसी की तरह अपनी कहानी लिख सकते हैं। हमने लिखा है, आज से भविष्य में 30 वर्ष बाद मीठे पानी के स्रोत कम बचे होंगे। पीने का पानी पेट्रोल से भी महंगा हो जाएगा और सभी देश एक दूसरे से बचे हुए स्रोतों के लिए लड़ाई करने लग जाएंगे और जीवन बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर हम जल संरक्षण करना शुरू नहीं करेंगे तो ऐसा भविष्य दूर नहीं है। इसलिए हमें अपने भविष्य को बचाए रखने के लिए जल का संरक्षण करना चाहिए। इसी के साथ बच्चों हमारी Worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको ये अच्छे से समझ में आई होगी। बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपको कोई प्रश्न है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम आपके प्रश्नों को जवाब जल्द से जल्द देने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आती है आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।